Hello everyone, myself doctor Magan Lal, assistant professor government Bangur college Didwana. आज के इस वीडियो में हम BSc part second organic chemistry में Carbonyl Compounds के बारे में पढ़ रहे हैं। इसमें हम Carbonyl Compound की नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रियाओं के बारे में आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं Noevenagel अभिक्रिया। कार्बोनिल यौगिकों की एक बहुत इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है जिसमें एल्डिहाइड और जो कीटोन्स हैं उनकी हम मेलोनिक एस्टर के साथ एक वीक बेस जैसे पिरिडीन इसकी प्रेजेंस में अभिक्रिया करवाते हैं तो alpha beta unsaturated carboxylic acids का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया को हम Noevenagel अभिक्रिया कहते हैं। ये मेलोनिक एस्टर है, मेलोनिक अम्ल से जो बनता है मेलोनिक एस्टर, और इसकी हम अभिक्रिया करवाते हैं Carbonyl Compound जो कि एल्डिहाइड हो सकता है या फिर कीटोन हो सकता है। पिरिडीन जो कि एक वीक बेस है इस अभिक्रिया में कैटलिस्ट के रूप में काम में आता है और इस अभिक्रिया का जो प्रोडक्ट है वो होता है alpha beta unsaturated carboxylic acid. इस अभिक्रिया की मैकेनिज्म को हम देखते हैं कि ये किस प्रकार से संपन्न होती है। ये मेलोनिक अम्ल है और इस मेलोनिक अम्ल का जो डाई एस्टर है उसको हम बोलते हैं मेलोनिक एस्टर। और मेलोनिक एस्टर में दो कार्बोनिल कंपाउंड्स के बीच में या दो कार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप के बीच में एक activated methylene group C H two group present है, जिसके दोनों तरफ दो इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप जुड़े हुए हैं। दो इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप के जुड़े होने के कारण इस कार्बन पर जो जुड़ा हुआ हाइड्रोजन परमाणु है वो हाइड्रोजन परमाणु आसानी से H plus के रूप में बाहर निकल जाता है। यानी इस हाइड्रोजन परमाणु के कारण ये जो कंपाउंड है वो कुछ अम्लीय गुण दर्शाता है। और जब हम इसकी किसी वीक बेस, वीक बेस के रूप में हम यहाँ पर क्या ले रहे हैं, पिरिडीन ले रहे हैं। वीक बेस के साथ जब हम इसकी अभिक्रिया करवाते हैं तो ये हाइड्रोजन है वो H plus के रूप में आसानी से बाहर निकल जाता है और क्या बनेगा, H plus बाहर निकल जाए तो बनेगा C H minus, C double O R और C double O R H minus. ये जो सी एच माइनस जो बना है ये किसकी तरह बिहेव करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह, कार्बन न्यूक्लियोफाइल की तरह, क्योंकि कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। और ये जो न्यूक्लियोफाइल है वो अब जो हमारा एल्डिहाइड या जो कीटोन है यानी जो कार्बोनिल कंपाउंड हैं उन कार्बोनिल कंपाउंड पर नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया देगा।
अभिक्रिया किस प्रकार से संपन्न होगी? ये सी एच माइनस जो कि न्यूक्लियोफाइल अभी हमने बनाया था मेलोनिक एस्टर से, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह है। ये जो कार्बोनिल कार्बन जो कि पार्शली पॉजिटिव चार्ज है उसके ऊपर अटैक करेगा। पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पर आ जाएंगे। जो प्रोडक्ट बनेगा वो C O minus H plus C H C double O R C double O R. और जब इसकी हम एसिड के साथ अभिक्रिया करवाएंगे, एसिडिक वर्कअप जिसको हम बोलते हैं, इसमें थोड़ा सा हम एसिडिक मिला देंगे एच थ्री ओ प्लस, और फिर इसकी अभिक्रिया हम, फिर इसको हम गर्म करेंगे, एसिड मिलाएंगे तो यहाँ पर H plus जुड़ जाएगा, यानी ये OH में कन्वर्ट हो जाएगा। और फिर जब हम इसको गर्म करेंगे तो यहाँ से OH माइनस और यहाँ से H बाहर निकल जाएंगे और किसका निर्माण हो जाएगा, C H two C H double bond C H C double O R C double O R. और इसी कंडीशन में, यानी कि एसिड तो है ही अपने पास, इसको हम गर्म ही कर रहे हैं, तो इसी कंडीशन में ये जो एस्टर बॉन्ड है उसका हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, एसिडिक हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। और एस्टर का जब हाइड्रोलाइसिस होता है तो क्या बनता है, जिससे एस्टर बना हुआ था कार्बोक्सिलिक एसिड और alcohol, C H double bond C H C double O H C double O H plus क्या बन जाएंगे, दो आर ओ एच, दो तो कार्बोक्सिलिक एसिड बन गए और दो क्या बन गए हैं, एल्कोहल बन गए इस एस्टर के हाइड्रोलाइसिस से। और एक ही कार्बन के ऊपर जब दो कार्बोक्सिलिक एसिड क्रियात्मक समूह इस प्रकार से जुड़े हुए हों और उस स्पीसीज को जब हम गर्म करते हैं तो एक सी ओ टू बाहर निकल जाता है, C H double bond C H C double O H, और क्या बाहर निकल जाएगा, सी ओ टू बाहर निकल जाएगा। तो ये जो प्रोडक्ट बना है इस प्रोडक्ट को हम क्या कहेंगे, ये अल्फा कार्बन है और ये बीटा कार्बन। अल्फा और बीटा कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है तो इसको हम बोलेंगे alpha beta unsaturated carboxylic acid. अच्छा, हमने यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक की है, यहाँ पर हाइड्रोजन नहीं जुड़ाएगा और यहाँ पर भी हाइड्रोजन नहीं है क्योंकि डबल बॉन्ड बना था तो यहाँ से OH और ये हाइड्रोजन है वो बाहर निकल गया था माइनस एच टू के रूप में, तो इस कार्बन के ऊपर अब हाइड्रोजन नहीं रहेगा। तो ये अभिक्रिया है अपनी Noevenagel अभिक्रिया, जिसमें हमें Carbonyl Compound की मेलोनिक एस्टर और एक वीक बेस पिरिडीन के साथ अभिक्रिया करवाते हैं और जो अभिक्रिया का प्रोडक्ट होता है वो होता है alpha beta unsaturated carboxylic acid. और अभिक्रिया जो संपन्न होती है वो संपन्न होती है नाभिक स्नेही योगात्मक क्रियाविधि के द्वारा। कार्बोनिल यौगिकों की हम अगली अभिक्रिया देखें। अगली अभिक्रिया है वो है मैनिक अभिक्रिया। मैनिक अभिक्रिया ये भी एक बहुत अच्छी अभिक्रिया है। इस अभिक्रिया में हम जो Carbonyl Compound है एल्डिहाइड और कीटोन, इसकी अभिक्रिया हम करवाएंगे। एक तो हम लेते हैं फॉर्मेल्डिहाइड और दूसरा सेकेंडरी एमीन। फॉर्मेल्डिहाइड और सेकेंडरी एमीन की जब हम Carbonyl Compound के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो एमिनोमेथिलीन एल्डिहाइड अथवा कीटोन, जिसको हम मैनिक बेस भी बोलते हैं, इसका निर्माण होता है। ये कोई कीटोन है, ये फॉर्मेल्डिहाइड है और इसकी हम किसके साथ अभिक्रिया करवा रहे हैं, सेकेंडरी एमीन के साथ। तो एक जल का अणु बाहर निकलेगा। ये अभिक्रिया काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है जब इसके मैकेनिज्म देखेंगे, लेकिन इस अभिक्रिया को यदि हम कंक्लूजन देखें तो बहुत ईजी है। इन तीन जो कंपाउंड्स हैं ले रहे हैं हम, एल्डिहाइड, कीटोन, फॉर्मेल्डिहाइड और सेकेंडरी एमीन, इसमें से सिंपली हमें एक क्या करना है, एक जल का अणु बाहर निकालना है और जल का अणु बाहर निकालने के बाद में जो कंपाउंड बनेगा वही इसका प्रोडक्ट है, जिसको मैनिक क्षार बोलते हैं। मैनिक क्षार का निर्माण इसमें होता है। देखो हम यहाँ देखते हैं, ये जैसे अपना C H three C double bond O C H three, ये एसीटोन यानी अपना Carbonyl Compound हो गया। इसकी हम अभिक्रिया करवा रहे हैं फॉर्मेल्डिहाइड के साथ, तो ये हो गया फॉर्मेल्डिहाइड और इसमें हम साथ में ले रहे हैं सेकेंडरी एमीन। सेकेंडरी एमीन यानी नाइट्रोजन परमाणु पर केवल एक ही हाइड्रोजन परमाणु जुड़ा हुआ है। ओवरऑल अभिक्रिया में क्या होगा, केवल एक जल का अणु बाहर निकलेगा। जल का अणु कैसे बाहर निकलेगा ये हमें ध्यान रखना है। Carbonyl Compound का अल्फा हाइड्रोजन यानी यहाँ से तो एक हाइड्रोजन परमाणु बाहर निकलेगा, फॉर्मेल्डिहाइड का ऑक्सीजन बाहर निकलेगा, सेकेंडरी एमीन में जैसा कि हमने कहा कि नाइट्रोजन परमाणु पर एक ही हाइड्रोजन परमाणु जुड़ा हुआ है, वो हाइड्रोजन परमाणु बाहर निकलेगा और जो कंपाउंड बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा, वो क्या बनेगा, C H three C double bond O, इस सी एच थ्री से एक हाइड्रोजन बाहर निकल गया तो क्या बच गया, सी एच टू। यहाँ से ऑक्सीजन बाहर निकल गया फॉर्मेल्डिहाइड से तो क्या बच गया, सी एच टू, और इससे कौन जुड़ गया है, एन आर टू। ये जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को हम क्या बोलते हैं, मैनिक बेस। मैनिक बेस का निर्माण इस अभिक्रिया में होता है।
तो ये तो ओवरऑल अभिक्रिया हुई जिसमें सिंपली हमें क्या ध्यान रखना है, तीन कंपाउंड, एक Carbonyl Compound, एक फॉर्मेल्डिहाइड और एक सेकेंडरी एमीन, और इन तीनों में से एक जल का अणु बाहर निकालना है। फॉर्मेल्डिहाइड में से ऑक्सीजन, Carbonyl Compound और सेकेंडरी एमीन, इन दोनों में से एक एक हाइड्रोजन परमाणु। इस अभिक्रिया के मैकेनिज्म को देखते हैं कि ये किस प्रकार से संपन्न होती है। सबसे पहले तो जो फॉर्मेल्डिहाइड का एक अणु है और जो एमीन है, ये एमीन इस फॉर्मेल्डिहाइड के अणु पर वही नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया जिसमें बीटा हाइड्रोक्सी एमीन का निर्माण होता है, अल्फा हाइड्रोक्सी एमीन, और फिर एक H प्लस इस OH के ऊपर जुड़ेगा, OH2 बन जाएगा, और ये OH2 है वो फिर जल के अणु के रूप में बाहर निकल जाएगा। दोनों इलेक्ट्रॉन सिग्मा बॉन्ड वाले ये लेकर यहाँ से दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकलेगा, तो इस कार्बन के ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ गया है। इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और पास में नाइट्रोजन इसके ऊपर एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म है। ये एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म जब यहाँ आ जाएंगे तो इस प्रकार की एक इसकी दूसरी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगी। इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड है, यानी एमीन इमीन है और नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इमीनियम आयन। क्या बोलेंगे, इमीनियम आयन। और दूसरी तरफ जो हमारा Carbonyl Compound था, वो Carbonyl Compound बेस की प्रेजेंस में जो कीटो इनोल है वो टोटोमेरिज्म शो करेगा, इनोल फॉर्म बनेगा, और इसका जो इनोल फॉर्म है वो फिर जो अभी इमीनियम आयन बना था इस इमीनियम आयन के ऊपर अटैक करेगा। इनोल फॉर्म में ऑक्सीजन के एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म यहाँ आएंगे तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में तो डबल बॉन्ड, ये हाइड्रोजन है वो H प्लस के रूप में बाहर निकल जाएगा, और ये जो पाई बॉन्ड वाले जो दोनों इलेक्ट्रॉन हैं वो इस इमीनियम आयन पर जुड़ेंगे और H प्लस बाहर निकलेगा, कार्बन ऑक्सीजन के बीच में वापस डबल बॉन्ड आ गया है और ये किसका निर्माण हो गया है, इमीनियम बेस का निर्माण हो गया है। मैनिक इमीनियम बेस नहीं, मैनिक बेस का निर्माण हो गया है। तो ये थी अपनी मैनिक अभिक्रिया। तो आज की वीडियो में हम इतना ही देखेंगे, बाकी जो अगली अभिक्रियाएं हैं वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.